दिजिनल मीडिया है तो सोशल मीडिया है और सोशल मीडिया है तो फेस्बुक है ट्विटर है और तमाम ऐसे आप हैं जहां आए दिन कोई ना कोई मसले और मसाइल हमारे सामने आते ही रहते हैं लेकिन पिछले चार से पाँच घंटे से हम एक ऐसी खबर को देख रहे हैं जिससे अगर हम अंदाजा लगा है तो सोच सकते हैं लेकिन नफरतों का जो सिनारियो है वो अलग तरह से सामने आया है हम बात कर रहे हैं Zomato Food Delivery App की जिसमें एक कस्टमर ने Food Deliver तो किया लेकिन जब Delivery Boy को मुसलिम नाम जाना तो उसने वो Food लेने से इंकार कर दिया और Twitter पर Zomato को टैग करके कहा कि हमारे सावन चल रहे हैं इसलिए मैं मुसलिम Delivery Boy से ये समान नहीं लोगा लेकिन मसला ये नहीं है मसला ये है कि Zomato ने जिस तरह से रप्लाई किया और उसके बाद जिस तरह से उसकी निंदा हो रही है और तमाम प्रकरण चल रहा है उसी पर बात करनी के लिए हमारे साथ मौजूद है शाहिन नजर और नजीम अक्रण तो शाहिन सार जिस तरह से ये प्रकरण सामने आया है आप उसे किस तरह से देख रहे हैं मुझे खुशी इस बात की हो रही है कि Zomato ने जो स्टेंड लिया कि उसना का कि Delivery Boy चैनी नहीं करें दूसरी बात जो इससे भी जादा बड़ी खुशी की लग र रहे हैं लोगोंने Zomato को appreciate किया है इस वक्त पूरे मुल्क का जो महौल बन गया है उसमें ये बहुत बड़ी बात लगती है कि हम लोग एक multi-cultural multi-linguistic और multi-religious society में रहते हैं यहां पर इस तरह की बात होती नहीं रही हैं पिछले कुछ दिनों से होने लगी हैं और अब लोग लोगों के इंतहाई बेशर्मी से ये बातें करने लगे हैं पिछले साल जून में दो वाकियात ऐसे आए एक kola company के driver ने ये सुनके कि मुश्किम महले में जाना अपने customer को अवतार दिया वीच रास्ते में बाते हो उसमें प्रोटेस्ट किया वो असाद अश्रफ और बशू अवाकिया सामने आया था जब customer ने कह दिया कि हम किसी मुसल्मान से बात नहीं करना चाहते हैं उस वक्तार की बात ये हुई थी के एर टेल कंपनी ने customer की request को मान लिए और अपना service executive चेंज कर दिया आज फरक ये है कि जूमेटो ने के stand लिया जो बात बड़ी अच्छी गई ये उसके जो CEO है जूमेटो के दिपिंदर गोयल तोनों ने ये tweet किया वो बड़ी इच्छी बात किये कि food does not have a religion, it is a religion. अच्छी बात लिए हाने का क्या मतलब जिस शखस ने ये कहा कि मैं मुसल्मान से कहां से मैं delivery नहीं ही लूँगा अगर कोई गयर मुसल्म पे उसको पहुंचा रहा हो तो उसके पाफ क्या पता कि इसको पकाया किस ने इसकी packaging किस ने किया तो कहां कहां जाएंगे, किस किस चीज़ में करेंगे ट्रेन में सफर करते हैं उसको चलाने वाला पून आपके साथ है प्लेन में कुछ आ रहे हैं आप पून है उसका एक किसी ने बड़ी अच्छी बात लिखी कि पेट्रोल के बारे में के गर्फ का ट्री टॉट रही आया है तो पेट्रोल के इस्तामाल बद कर दोगा तो यह पागलपन हमा देख रहे हैं वो बड़ा अजीब है और यह पागलपन के बीच में जब कोई एक देपिंदर गोईल जैसा कोई शक्त सगर आता है देखें इन्होंने एक और टूटर आपना टूट किया कि वी आर प्राउड आइड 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 आइ कि हमारे कुछ वैल्यूज हैं बिजनस जाता है तो जाए लेकिन हम इस पर कॉंप्रमाइज नहीं करेंगे मुझे लगता है कि अब वक्त आ गया है कि वो लोग जो मुल्क का महुत खराब कर रहे हैं उनको चैलेंज किया जाएग और चैलेंज है दिपिंदर गोईल जैसे ल अगरे सुधान कि अजे एम लोग जो को से नाम हिंग लोगा नाम फांतास्तिक आइधिंक here you lost one but gained a million well done क्या बात यह जो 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 कहा जा रहा है और इसके बात देखें Thank you for being brave, very rare in the cowardice-filled corporate world. यह बात भी सही है। एर टेल के जो रवया हम लगोर में देखा था उसके बाद इसको अगर देखते हैं कि यह संदीप मनुधाने बात दिख रहे हैं कि कॉर्परेट वर्ल जो है इस मामले में जरा सा बुजदिली का सबूत देता है हम समझते हैं कि यह एक अच्छा शिल्सला सिर्फ यह के कॉमन लोगों नहीं ही है बलकि भासकर और अधाम ऐसे लोग हैं कि वह स्वारा बासकर का हम लोग पढ़ेश देखे क्या लिखा है श्रिया शेगल है क्या है शेटमें इन जोबाग है New Restless for Zomato Twitter.com यह इन उन इस पर दिया है Food does not have a religion, tag किया उसको It's a religion अच्छा tagline है यह और यह स्वारा भासकर का भी कह रही है अपले इन को क्या है To Mr. Goel Thank you for standing up for the real idea Idea of India and true Indian values You are a true citizen and patriot More power to you यह देखें, true patriot यह बात कह रहा है You are a true citizen and patriot यह चीज़े हम लोगों को जब तक के लोग ज़्यादा ज़्यादा लोग ऐसे सामने नहीं आएंगे और वो लोग जो नफरत हला रहे है उनकी आखों में आखें डाल के जब तक वो यह नहीं बोलेंगे तब तक यह मसला हल नहीं होगा और अब समिन देखना जाया जो लोग ट्विटर पर लिए लिख रहे हैं वो लिखने वाले भी गैर मुस्लिम हैं जो बिलकुली तमाचा जाए जो ऐसे लोग समाज में एक नफरत पैराने की कोशिश कर रहे हैं आप मुस्लिम है तो मैं आपसे खाना नहीं लूँगी और अगर आप मुस्लिम है तो आप इन्हें पहले चेंज करिए मैं तब फॉन पर बात करूंगी तो यह यही लोग हमें पहचानने की भी जरूरत है विए भी जो नफरत नहीं देश में शान्ती और प्यार का महल चाहते हैं मेरा अंदाज़ा यह कि अकसरियत जो है वो ऐसे ही लोग बिलकुल है यह थोड़े से लोग हैं यह बहुत वोकल होते हैं यह अपनी बात जो बहुत आदा आधा बड़ी उची आवाद में भोलते हैं बाके लोग खामोज रहते हैं सुनते हैं हर आदमी जहना नहीं मूलनेना लेकिन हम समझते हैं कि यह इस तरह की जो मोमेंट्स आते हैं जब कोई एक बड़ी कंपनी इसने एक स्टेंड लिया तो अब लोग सामने आये उसके जवाब में और अभी अगले दो चार दिन हमको देखना होगा कि इस पर किस तरह से होता है और जो हमारा गुदी मीडिया है और जो बाकी जो सोशल मीडिया के जो लोग हैं वो इसको किस तरह से लेते हैं और इस वह कहेंगे कि डेमज कंट्रोल करने की कोशिट करेंगे वो जो जो मुद्धी मीडिया इस मुद्ध को उठाएगी कि इसमें तो मुस्लिम की तादिप जोमेंटर में कर दी है वो तो सेन अगर इफंड किया जाए अब उसको कोई तरीक आशाज जया लोग भूड़े हैं तो इसको पंडित अमिर शुकला ने जब ये टूइट किया था तो करीब सौ के आजपस जो टूइट थे पुंके पक्ष में ही आया थे कि आपने सही किया कि एक मुसल्मान के दाद से आप लेकिन जब खाने का मजब नहीं है मजब खाना फुद एक मजब है जब जो मैटो ने ये बात लिखी है उसके बात सब लोग सामने आया है और तक उन लोगों ने लिखना शुरू किया है कि पहली एक ऐसी कंपनी है जिसने अपने इंप्लॉई को जाता तबच्छो दिया र रहा है एक तो ऐसेर दिखाया जा रहा है दूसरा यह दिखाया जा रहा है कि किस तरह से नराज कर लगी है जमक अपने कॉस्टमर को अपने डिलीगरी बागए जाता रहा है कि दोनों ब्रक और निखाया जारह और उसे के साथ-साथ को साफ तॉ動画 पढ़नीए से समझ मेंeed लिखने वाला कि जहनियत के साथ भडगर को लिख रहा है लेकिन अब वो खबर नहीं, वो जहनियत को पढ़ रहा है, तो यह जो वेब साइट और यह पुरा डिजिटल मीडिया और सोचल मीडिया में जो चेंज़ आये हैं, वो कितना खतरनाक मानते हैं आप मैं जिन लोगों ने उस कस्टमर को सपोर्ट किया लेकिन अगर बाद में उसको उपोस करने वाले और जमेटों की तारीफ करने वालों की भी तादाद कुछी कम नहीं है जैसे सो लोगों ने अगर उनके कस्टमर साथ उनके उस पर आकर की करा हैं मुझे तो लोगों इसे ला दिया है लाफों लोग जो पे लिए बहुत बड़ी आपका प्रजर्शन है और आपने बाहिचारे का पैगाम है क्योंकि देर्सों से जादा अंस्टॉल भी किया गया है जुमाइटो के आपको अंस्टॉल किया लोगों ने बत्ता है वो लोग जो उस कस्टमर के सपोर्ट में है लेकिन बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जो इसकी वजह से जुमाइटो की गदर उनकी नदरों में बढ़ जाएगी और ये बात ये दिपिंदर गोल लिख रहे हैं कि वी आर प्रावड अफ द आइडिया उफ इंडिया पर अंको फखर है आइडिया उफ इंडिया पर और ये डाइवर्शिटी आवर्शिटी आव कि अपने प्रावड आवर्शिटी नुखसान होता है तो फोट लेकिन हम अपने जो हमारे जो वैल्यूज हैं हम उन पत पर कॉंपरमाइज करने वाले को समझा होता है नहीं करने वाले तो हमें ऐसा स्टैंड लेने वाले लोग चाहिए और हम समझते हैं कि ऐसे लोग भी ल कि लोग आज भी ऐसे मौझूद है बलके यह ज्यादा बड़ी कादाद में है। सिर्फ मामला ही है कि यह लोग खामोश रहते हैं लेकिन जब इस तरह के मोमेंट्स आते हैं तो वो उसको बोलेंगे उसके बारे में देख रहे हैं बलके कुछ और भी कमेंट्स हम लोग पढ़े हैं इसे बड़ अच्छा है बड़ा उच्छी हो रही है कि लोग जो इस पर दे रहे हैं वो लगता और जो मैटर को थाई क्यों बोल रहे हैं और उसके इस कदम के सराना कर रहे हैं क्योंकि आज के वक में यह चीजों को देखना नहीं मिलता और दुसी तरह से यह कंपनिया स्टार लेकिन लगाता ट्वीट्स में यही सारी चीज है विल्कुल सही कह रही है कि आजकल बड़ी रारीटी हो गई है ऐसा बहुत कम देखने हम आता है कि इसलिए कि बिजनस वाले लोग यह होते हैं वो उनको अपने प्रॉफिट से ही मत्ब होता है लेकिन उनको यह भी समझना चाहिए कि कहां से प्रॉफिट कमा रहे हैं अगर म आप समाज में रहते हैं तो आपको एस्टेंट लेना पड़ेगा वो यह आर दा रीजन फॉर अल दा प्रॉब्लम इं दिस वर्ल्लों उसके लिए कस्टमर के लिए लिए लिखे रहे हैं मैंनी ओन हिंदू और typ दीटर फोपी दिलीट यूर ट्विट यह संजे का मना मानगत अला लिखरें बड़ एक ही बात लिखें बो यू ऒरड़े जन फोल्लम सिन थी वर्ल्लम इंद मिस वर्लस आइं अंप यूब्ग how you know many यूंव będziemy吃 लीए लिए तो एक सजेशन भी दिलोग दे रहे हैं इक नफरत जो फैनाने की कोशिश करें उसे डिलिप कीजिए सर लास्ट में इस तंक्लूजन को खतम करते हैं असल में यह महल तयार क्यों करा जा रहा है जो अकसर हम देख रहे हैं पिछले साल की ऐसे दो मामले देखने को आए तो यह सब घट रहे हैं इसे रोका कैसे जा सकता है इसी तरह रोका जा सकता है। इस तरह के जो करते हैंuclear सेंगे जो मेतो जैसी उसको रोग सकती हैं और इस तरह के वाकियात हो रहे हैं यह असल में reflection है, हमारे मुलक में जो हालात बनाए गए हैं यह आम लोग है, वो इस में आ जाते हैं यह रहा बहुते हैं तो उनको भी एहसास होगा हम समझते हैं तो हम समझते हैं कि आज का दिन एक अच्छे नोट पर खतम हो रहा है इस लहाज से कि हमने एक अच्छी ख़बर देखी है जो कि समाज में एक अच्छा पैगाव नहीं है